नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel rocking information पर। दोस्तों, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि मैथ्स की वो ग्यारहवीं क्लास थी, इलेवेंथ क्लास थी, आज हम बात करेंगे ट्वेल्थ क्लास में भिन्न यानी कि फ्रैक्शन, जो आपका चैप्टर चल रहा है, इसमें हम सिंप्लीफिकेशन यानी कि सरलीकरण की बात करेंगे, जो आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखिएगा, एक बटे तीन, एक बटे तीन गुणे बारह प्लस दो बटे तीन गुणे बारह दिया गया है। अब इस क्वेश्चन को देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बटे तीन गुणे बारह, यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, ठीक है, दो बटे तीन फिर आपका गुणे बारह दिया है। यहाँ पर आपको पता है, मैंने पहले वीडियो पे में बताया था बोर्ड मास का रूल। क्या बताया था मैंने आपको? बोर्ड मास का रूल। अगर आपसे बोर्ड मास का रूल बन रहा है तो सिंप्लीफिकेशन का यानी कि सरलीकरण का कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो वीडियो हमारे सारे क्लासेस अटेंड जरूर करिएगा, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती की मैथ्स क्लासेस या बारहवीं क्लासेस है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए बोर्ड मास के रूप में पहला हमारा रूल क्या होता है, ब्रैकेट, फिर होता है ऑफ इंग्लिश में या हिंदी में बोल दें का, डी यानी कि डिवाइड यानी भाग, मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणा, एडिशन यानी कि प्लस, सब्ट्रैक्शन यानी कि माइनस। अब यहाँ पे देखिए एक बटे तीन गुणे बारह दिया है। पहले यहाँ पे देखिएगा एडिशन के पहले हमारा क्या मल्टीप्लिकेशन आता है, गुणा आता है। तीन चौके बारह, तीन चौके बारह, ठीक है, चार आ गया। अब यहाँ से चार बचा है आपका, ठीक है, चार बचा, यहाँ पे दो बच रहा है, ये चार है, चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और आठ और चार कितना हो जाएगा, आठ चार बारह हो जाएगा। ये आपका आंसर आएगा। अब देखिए आपने आंसर देखा होगा तो आपको समझ में आ गया बहुत आसान तरीका इसे सॉल्व करने का, आप भी अब सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। लेकिन इसके पहले आप जो क्वेश्चन देखे होंगे तो आपको क्या है, अचंभित लगा होगा, बहुत बड़ा क्वेश्चन है यार, नहीं बन रहा है, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, गणित में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। हमारे सारे क्लासेस अटेंड जरूर करिएगा, ठीक है। अगर नए हैं तो पिछले वीडियो देख लीजिए एक बार, फिर इसके बाद क्लास अटेंड करिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिएगा। अब यहाँ पे देखिए एक बटे दो गुणे दो बटे तीन गुणे चार बटे पांच, यहाँ पे प्लस दिया है, प्लस तीन बटे चार है, ठीक है। आपका क्या है, एक बार मैं और लिखे देता हूं, एक बटे दो गुणे दो बटे तीन गुणे चार बटे पाँच प्लस तीन बटे चार, यह आपका क्वेश्चन कह रहा है। ठीक है, बोर्ड मास का रूल पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, ये रूल आपको बहुत अच्छे से पता है, तो पिछले वीडियो मैंने बताया था उसको, तो सब पिछले वीडियो हमारे देख लीजिएगा, तो आपको बोर्ड मास का रूल पता चल जाए किस टाइप से क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना होता है। ठीक है, कब कैसा रूल लगाना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए, नहीं मैं एक बार आपको बताया दे रहा हूँ। देखिए बोर्ड मास का रूल क्या है। सर्वप्रथम आपको कोष्टक तोड़ना है, मझिला कोष, छोटा कोष्टक, मझिला कोष्टक, फिर इसके बाद बड़ा कोष्टक। ध्यान, पहला छोटा कोष्टक, फिर मझिला, फिर बड़ा कोष्टक, कोष्टक हो गया। फिर इसके बाद होता है ऑफ, ऑफ यानी होता है का शब्द लिखा हो, का, ठीक है, इंग्लिश में आप बोलते हैं। फिर आता है तीसरे नंबर में डिवाइड यानी कि भाग का, ठीक है, भाग की संक्रिया करते हैं। फिर इसके बाद मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणा की संक्रिया करते हैं। एडिशन यानी कि प्लस यानी कि जोड़ का संक्रिया करते हैं। सब्ट्रैक्शन यानी कि माइनस का। तो ये चीजें ध्यान लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः प्रक्रिया है, ये पहले प्रक्रिया याद कर लीजिएगा। इन प्रक्रियाओं को आपने अगर याद कर लिया तो समझ लीजिए कि सिंप्लीफिकेशन में वर्ग तीन चाहे एम पी टी टी का हो, चाहे यू पी टी टी का हो, चाहे एस टी टी का हो, चाहे कोई भी टी टी का एग्जाम हो, आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, थोड़ा मैं चाय पी लूँ, इसके बाद क्वेश्चन बता रहा हूँ, तब तक आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ठीक है ना, चलिए सॉल्व कीजिए, कमेंट करिए सॉल्व कर। उम्मीद करता हूँ आपने सॉल्व कर लिया होगा, नहीं किया चलिए मैं बता देता हूँ। दो से दो कटेगा, ठीक है दोस्तों, दो से दो कट जाएगा। अब यहाँ पे आपका नहीं कटेगा क्योंकि ये प्लस में है। आप यहाँ पे तीन से तीन मत काट, काट दीजिएगा, चार से चार, ये कभी ना करिए क्योंकि यहाँ पे प्लस दिया हुआ है तो नहीं कटेगा। ठीक है, अब बचा कितना, चार बटे पाँच का गुणा तीन से हो जाए क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में तो नीचे का नीचे गुणा होता है, ऊपर का ऊपर, ऊपर एक है, चार एक कम चार हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, प्लस तीन बटे चार। ठीक है, पंद्रह और चार का एलसीएम ले लें, कितना आएगा, पंद्रह चौको साठ आएगा। अगर आप एलसीएम लेते नहीं बनता तो पिछले वीडियो में मैंने बता दिया था कि भिन्न में आपको कैसे एलसीएम लेना है। ठीक है, अब पंद्रह का भाग साठ में देंगे कितना, चार बार जाएगा, चार का गुणा किससे करेंगे, चार से, चार चौक सोलह हो जाएगा। चार का भाग साठ में देंगे पंद्रह बार जाएगा, पंद्रह गुणा तीन से कर देंगे पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, सोलह पैंतालीस को प्लस कर लीजिए, इकसठ बटे साठ कितना आ रहा है, पाँच छः ग्यारह, चार एक पाँच एक छः, इकसठ बटे साठ आपका आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपका बोर्ड मास से रिलेटेड यानी कि सिंप्लीफिकेशन या सरलीकरण का कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को, इसमें आपका देखिए संयुक्त भिन्न भी दिया है, ठीक है, चारों भिन्न आपके, आपके संयुक्त भिन्न दिए हुए हैं, ठीक है, ध्यान चारों संयुक्त भिन्न है, इनको आपको प्लस करके बताना है। तो सर्वप्रथम मैंने आपको बताया था जब आपका संयुक्त भिन्न दिया हो उसमें क्या है, साधारण भिन्न में चेंज कर लेंगे, बदल लेंगे। कैसे, दो एक कम दो एक तीन, जो यहाँ पे पूर्ण संख्या होती है बगल में उससे मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर वाली फिर संख्या से जोड़ के फिर उसके बटे में जो ज्यों का त्यों लिख देते हैं। कैसे, दो एक कम दो एक तीन बटे दो प्लस दो दूनी चार एक पाँच बटे दो प्लस तीन दूनी छः एक सात बटे दो प्लस पाँच दूनी दस एक ग्यारह बटे दो, ठीक है। अब देखिए सभी में बटे में दो दो है तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो का भाग में दो का देंगे एक ही आएगा, एक का गुणा तीन से करेंगे तीन आएगा। इसी प्रकार सभी में क्या आया, क्योंकि दो में दो का भाग देंगे सभी नीचे में एक ही आएगा, तो ऊपर की संख्या उतार दीजिए, ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। कैसे, दो का भाग भैया दो में दोगे एक बचेगा, एक का गुणा तीन से करोगे तीन आ जाएगा। इसी प्रकार दो का भाग दो में दोगे एक बचेगा, एक का गुणा पाँच से करोगे पाँच आ जाएगा। फिर इसी प्रकार दो का भाग दो में दोगे एक बचेगा, एक का गुणा सात से करोगे सात आ जाएगा। दो का भाग दो से दोगे एक बार जाएगा, एक का गुणा ग्यारह से करोगे ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। तो समझ गए होंगे। देखिए पाँच तीन आठ सात पंद्रह, पंद्रह दस पच्चीस एक छब्बीस बटे दो आ जाएगा। छब्बीस को काटेंगे तेरह आ जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस यानी थर्टीन, ये आपका आंसर कहलाएगा, ठीक है। कोई भी डाउट हो कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। ना भी समझ में आ रहा हो तो कमेंट करिएगा, दोबारा मैं समझाऊंगा, दोबारा वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, क्योंकि आप ही के लिए मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखते दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस टाइप का क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन लग रहा होगा। थ्री प्लस थ्री भागे तीन दिया है, तीन धन तीन भागे तीन दिया है, ठीक है। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन है पांच धन पांच भागे पांच, पांच धन पांच ये आपके छोटे कोष्टक में दिया है, भागे पांच है। इसको, इस टाइप के क्वेश्चन को आपके बोर्ड मास का रूल पता होना बहुत जरूरी है, जो मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था। पहले कोष्टक हल करना, मज, छोटा कोष्टक, मझिला, बड़ा कोष्टक, फिर इसके बाद का शब्द हो, फिर भाग हो, फिर गुणा हो, फिर जोड़ हो, फिर घटाना हो। अब यहाँ पे देखिए छोटा कोष्टक पहले हल करेंगे, ठीक है। तो तीन धन तीन भागे तीन आ जाएगा, बटे में तीन तीन छह भागे तीन, ठीक है। अब बोर्ड मास के रूल में ध्यान दीजिए, पहले क्या करते हैं, ब्रैकेट तो आपका सॉल्व हो गया, इसके बाद के का, का तो है नहीं है, इसके बाद भाग की संख्या करेंगे। तो भाग की संख्या करिए, तीन का भाग तीन में देंगे कितने बार जाएगा, एक ही बार जाएगा, तो तीन धन एक हो जाएगा। तीन का भाग छह में जाएगा दो हो जाएगा, तो तीन एक चार बटे दो हो जाएगा, कितना आ जाएगा, चार बटे दो आ जाएगा। तीन एक चार, चार नीचे दो है, दो आ गया, दो से चार को काट दोगे दो आ जाएगा, तो दो इसका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लीजिए। मैं दोस्तों दस सेकंड रुक रहा हूं, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें जिस तरह से मैं सॉल्व किया हूं, वीडियो पॉज करें, इस क्वेश्चन को सॉल्व करें।
उम्मीद करता हूं आपने सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, समझ लीजिए एक बार और मैं समझा दे रहा हूं। पहले बोर्ड मास के रूल में क्या छोटे कोष्टक को तोड़ेंगे, ठीक है, छोटे कोष्टक को तोड़िए, प्लस भागे वही संक्रिया लिख दीजिए, फिर बटे में करेंगे छोटा कोष्टक तोड़ेंगे, पाँच पाँच दस हो जाएगा, भागे में पाँच। इसके बाद का सब तो है नहीं है, इसके बाद हम भाग की संक्रिया करेंगे, ठीक है। यहाँ पे पाँच आएगा दोस्तों, पाँच प्लस पाँच है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा पाँच आएगा इधर, क्या आएगा, पाँच प्लस पाँच भागे पाँच बटे दस भागे पाँच। पाँच का भाग पाँच से देंगे एक बार जाएगा, पाँच से पाँच से भागे दस में दो बार जाएगा, एक गया, एक को पाँच से जोड़ेंगे छः आएगा, पाँच का भाग दस में देंगे दो बार जाएगा, यहाँ पे दो आ जाएगा, छः बटे दो आएगा, छः बटे दो को काटेंगे दो तीन छः तीन आ जाएगा, तीन आपका आंसर आएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है, तीन आंसर आ गया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन समझ में आ गए हो ना दोस्तों। अगर आपको देखिए पचास क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं ना, उसमें से अगर आपको एक भी समझ नहीं कर पा रहे हैं तो मेरा बताना बिल्कुल जीरो है, मैं आपको नहीं समझा पा रहा हूं, ठीक है, इसका जीरो आएगा। अगर मैं पांच क्वेश्चन आपको बता रहा हूं उसमें से चार क्वेश्चन आप सॉल्व कर लें, यानी समझ में आपको आ गया, चार क्वेश्चन आपके समझ में आ गया तो समझ लीजिए मेरा जो मेहनत है हंड्रेड परसेंट सही जा रहा है, यानी आपके समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को चलिए देखते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपने सारे क्वेश्चन समझ लिया होगा, ठीक है, और शेयर कर लीजिएगा जरूर दोस्तों, ठीक है। आप लोग शेयर नहीं करते तो शेयर करिए और लोगों को भी जोड़िए और लोगों को भी मदद करिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए भाग की संक्रिया प्लस है, प्लस की संख्या लास्ट में होती है माइनस के पहले, तो भाग की संक्रिया करिए। भाग की संक्रिया करने के पहले ये ध्यान दीजिएगा, डायरेक्टली आप काट मत दीजिएगा, क्योंकि तीन से तीन कटेगा नहीं। कैसे, भाग इसके जगह हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन का चिन्ह लाएंगे। जब हम भाग की जगह गुणे का चिन्ह लाते हैं तो क्या होता है, जो बगल वाली संख्या होती है वो क्या होती है, उलट देते हैं, पलट देते हैं, तो तीन बटे एक हो जाएगा, क्योंकि भाग की जगह हम गुणा में किए हैं इसलिए ये संख्या आपकी पलट जाएगी। तो अब आपको क्या करेंगे, प्लस छः कर लेंगे, भागे तीन कर लेंगे, ठीक है। अब इस देखिए भाग की संख्या पहले हो जाएगी, ठीक है, तो आप तीन तिकाई नौ कर लेंगे ना इसे, फिर प्लस करेंगे, तीन को क्या करेंगे, छह से भाग दें, कितने बार जाएगा, दो बार जाएगा, ठीक है। नौ और दो को जोड़ लीजिए, ग्यारह आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा, नहीं आया ये इस क्वेश्चन को देखिए। अब देखिए दोस्तों संयुक्त भाग यानी कि दोनों मिश्रित भिन्न दिए हैं, दोनों तरफ देखिए मिश्रित भिन्न है और बीच में भाग का चिन्ह दिया है, ठीक है। तो इसको इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, आपने नंबर सिस्टम अभी तक पढ़ लिया होगा जितने पार्ट में आप, ठीक है। अब आपका इस सिंप्लीफिकेशन का पार्ट चल रहा है यानी कि सरलीकरण का, ठीक है, तो अच्छे से समझिएगा। अगर आपने हमारे सारे पार्ट मैथमेटिक्स Classes अटेंड कर ली एक महीने तक, तो समझ लीजिए मैथ्स में तीस में तीस आएगा, उसमें पांच नंबर पेडागोजी के रहेंगे, तो पेडागोजी का भी मैंने वीडियो बना दिया है, तो हमारे प्लेलिस्ट में आज जाकर आप देख सकते हैं। <clears throat> ठीक है, अब देखिए <clears throat> कोई भी जब मिश्रित या संयुक्त भिन्न दिया हो उसे हम साधारण भिन्न में बदलते हैं। कैसे? छह चौको चौबीस, पाँच उनतीस, उनतीस बटे छह हो जाएगा। भाग किस चिन्ह है, भाग लिख देंगे। अठारह दहम एक सौ अस्सी प्लस ग्यारह वन नाइन्टी वन, एक सौ इक्यानवे बटे अठारह हो जाएगा। ठीक है, जैसा कि मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था, जब यहाँ पे भाग है, भाग की जगह जब हम गुणा पे यहाँ पे लिखते हैं तो क्या होती है, हमारी अगली संख्या को पलट देते हैं। ठीक है, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर कर देते हैं, इसका नीचे का धारा अंश का हर, हर को अंश कर देते हैं, यानी कि अठारह बटे एक सौ इक्यानवे आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे छः कम छः, छः त्रिक अठारह, तीन नवा सत्ताईस आएगा, तीन दूनी छः, दुई आठ और एक सौ इक्यानवे, तो सतासी बटे एक सौ इक्यानवे आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन में दिया हो आपको टिक कर लेना। ठीक है, उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों, कुछ नहीं है सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण में आपको केवल क्या है, बोर्ड मास का रूल पता होना चाहिए अच्छी तरह से। बोर्ड मास का रूल आपने फॉलो कर लिया तो आपका सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण का कोई भी क्वेश्चन छूट कर नहीं जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, पहाड़ जैसे आपको क्वेश्चन लिख रहा है। कैसे, सत्रह बटे आठ गुणे सैंतालीस प्लस सत्रह बटे तेईस धन अट्ठाईस प्लस एक बटे दो, ये आपको पहाड़ जैसे क्वेश्चन लग रहा हो, लेकिन हम देखिए इसको सरल तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपका सिंप्लीफिकेशन है यानी कि सरलीकरण है यानी सरल करना। तो देखिए बहुत ही आसान तरीके से बोर्ड मास के रूल में पहले छोटा कोष्टक है ना, पहले छोटा कोष्टक जोड़ेंगे, सत्रह बटे आठ गुणे सैंतालीस सात सत्रह जोड़ेंगे, सात सात चौदह आ जाएगा, चार एक पाँच एक छः चौंसठ आ जाएगा, आठ तीन ग्यारह दो दो चार एक पाँच इक्यावन आ जाएगा, प्लस एक बटे दो। ठीक आ गया। अब क्या गया, मल्टीप्लिकेशन करेंगे, प्लस के पहले मल्टीप्लिकेशन होता है तो आठ अठाई चौंसठ आ जाएगा, क्योंकि काट देंगे ऊपर नीचे, ठीक है, सत्रह तीन इक्यावन, तो एक बटे एक गुणे आठ बटे तीन प्लस एक बटे दो। ठीक है, तो एक बटे एक का अगर आठ से आठ का मल्टीप्लाई होगा आठ ही होगा, तीन से एक का करेंगे तीन आ जाएगा, प्लस एक बटे दो, आठ बटे तीन और एक बटे दो हो गया, तीन दो का एलसीएम ले लेंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। ठीक है, तीन का भाग छः में देंगे दो बार जाएगा, दो का गुणा आठ से कर देंगे दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, प्लस का चिन्ह है प्लस लिख देंगे, दो का भाग छः में देंगे तीन बार जाएगा, तीन का एक से करेंगे गुणा तो तीन आ जाएगा।
सोलह तीन उन्नीस बटे छः, जो कि आपका आंसर होगा। अब देखिए बहुत ही आसान लगा होगा, ठीक है ना, लेकिन पहले इस जब सॉल्यूशन के पहले आपने क्वेश्चन देखा होगा तो आपको लगा होगा बहुत बड़ा क्वेश्चन है सर, कैसे सॉल्व कर पाएंगे। अरे भैया ऐसे सॉल्व कर पाएंगे, बहुत ही आसान है, मैथ्स बहुत सरल है दोस्तों, कोई भी कठिन नहीं है, एक बार समझने की जरूरत है और आप तक समझाने वाला भी होना चाहिए। कितने सरल तरीके से आपको जो कोई समझा सकेगा उतने अच्छे सरल तरीके से आपको गणित पढ़ने लगेगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं, देखिए दोस्तों कमेंट जरूर कर बताइए कि आपके समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है, तभी मैं और अच्छा रिप्रेजेंट करूं ताकि आपको और अच्छे तरीके से समझा सकूं और सरल तरीके से आपको बता सकूं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लिए दोस्तों। मैंने अभी आपको ऑफ वाला बोर्ड मास के रूल में जो ऑफ का ऑप्शन है, ऑफ वाला नहीं बता रहा, ऑफ यानी हिंदी में का शब्द वाले क्वेश्चन, ठीक है, तो उसको भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्वेश्चन मैंने बोला नहीं का वाला शब्द, ऐसे क्वेश्चन आएंगे। देखिए तीन बटे सात का छोटा कोष्टक है, दो सही दो बटे नौ का दो सही पाँच बटे बीस, यहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क। इस टाइप के क्वेश्चन को सरलीकरण करना है तो कैसे करेंगे, आइए चलिए देखते हैं, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। केवल Rocking Information चैनल पर मैं विजय जायसवाल आपको बता रहा हूं, विजय सर आपको बताएंगे, ठीक है। तो सर्वप्रथम आपको तीन बटे सात लिख लेना है। का का दोस्तों क्या मतलब होता है, का का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणा। अब यहाँ पे दो सही दो बटे नौ है, इसको क्या करेंगे, आपका संयुक्त भिन्न है, मिश्रित भिन्न है, इसको साधारण भिन्न में बदल लीजिए। नौ दूनी अठारह, अठारह दो बीस बटे नौ का हो जाएगा। का का मैंने बताया कि मल्टीप्लिकेशन लिख देते हैं जहां का लिखा हो, बीस दूनी चालीस, पाँच पैंतालीस बटे बीस, ठीक है। अब आ गया। अब आपको पता है पहले क्या करते हैं, छोटा कोष्टक को हल करते हैं, तो तीन बटे सात लिख देंगे, ये गुणा का होगा। अब यहाँ देखिए बीस से बीस कट जाएगा ना, बचे क्या पैंतालीस बटे नौ, नौ पना पैंतालीस ये भी कट जाएगा, यानी कि तीन बटे सात धन पाँच बटे एक, सात एक का एलसीएम ले लेंगे, सात आ जाएगा। सात का भाग कितनी बार सात में देंगे, एक बार जाएगा, एक का गुणा तीन से करेंगे तीन आ जाएगा, प्लस है प्लस कर लेंगे, एक का भाग सात में देंगे सात बार जाएगा, सात का गुणा पांच से करेंगे कितनी बार जाएगा, सात पना पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आ गया, चालीस बटे सात आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो कोई भी डाउट हो दोस्तों कमेंट जरूर करके बताइएगा, ठीक है। कोई भी डाउटफुल हो आप जरूर बताइएगा, ठीक है। सॉरी दोस्तों ये गलत है, अब ये गलत तरीका कैसे हो गया, मैंने पहले यहाँ पे ध्यान नहीं दिया, ये मल्टीप्लिकेशन है दोस्तों, मैंने यहाँ पे प्लस समझ लिया था, क्या यहाँ पे गुणा का चिन्ह है, ठीक है, रिवीजन करिए, ये मैंने थोड़ा गलत हो गया, सॉरी दोस्तों, ठीक है, ये क्या है, प्लस का चिन्ह। अब देखिए देखिए मैं आपको बता रहा हूँ इतने में गलत हो रहा है, तो सोचिए सबसे गलती होती है दोस्तों, गलती कोई बात नहीं है, हम मनुष्य तन है, मनुष्य तन से गलती होती, ईश्वर से भी गलती होती, हम तो मनुष्य हैं भैया, ठीक है, जैसे आप हैं वैसे हम भी हैं, तो गलती होती है सभी से। तो तीन बटे सात हो गया, गुणे पे पाँच आएगा, तो जब ऊपर का ऊपर गुणा नीचे से नीचे होता है तो पाँच तीन पंद्रह आ जाएगा, सात एक कम सात यानी पंद्रह बटे सात आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब ये राइट आंसर है, ठीक है। यहाँ पे आपका मिसस्टैंडिंग हो गया था, यहाँ पे गुणा था लेकिन हम यहाँ पे प्लस लगा लिए थे, ठीक है, तो ये प्लस आ जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, पच्चीस दिया है, छोटे कोष्टक में तीन धन छह भागे दो दिया है। अब यहाँ पे देखिए पच्चीस दिया है तो पच्चीस लिख लेंगे, छोटे कोष्टक को पहले सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे प्लस भाग, पहले भाग की संक्रिया पहले करते हैं, तो छह में दो का छह में भाग करेंगे तीन बार जाएगा, तो पच्चीस ये कोष्टक के अंदर गुणा लग जाएगा, तीन तीन कितना होगा छह हो जाएगा, जोड़ मल्टीप्लाई मत करिएगा, नौ लिख दीजिए, हैं जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में हो गया था दोस्तों, गलती हो जाती है तो ध्यानपूर्वक इसी देखो गणित में गलती से बचना ही है, गलती से आप बच गए तो आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। अब पच्चीस छक्का कितना होता है, वन फिफ्टी होता है, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस छक्का एक सौ पचास आंसर आएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आपका पार्ट जो भी क्लास आपको पसंद आई होगी दोस्तों। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक प्रश्न है, चलिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए।